इस यहां पर हमें कुछ पॉइंट्स दे गए लाइक हम मार कर लेते हैं कि यहां पर हमें चार-चार पॉइंट्स दे गए तो फर्स्ट वाले पॉइंट्स ए हैं आपस में एक तरह से इक्वल नहीं होती यानि कि एक तो हमारे जनरल कॉइड्लेटरल आ जाएगा और अगर वो कॉइड्लेटरल कुछ स्पेशल क्यरेक्टरिस्टिक शो करता है या तो अगर उसकी चारो साइड्स डाइगनल्स की जो लेंथ है वो भी इक्वल आ जाए तो वो थर्ड अगर उसकी दो उपोजिट साइड्स इक्वल आ जाए प्लस जो उसका जो डाइगनल्स है वो भी इक्वल आ जाए तो वो क्या फॉर्म हो जाएगा वो एक एक तरह से वो फॉर्म हो जाएगा एक रेक्टैंगल यानि कि उपोजिट साइड्स तो इक्वल आ गई डा यहाँ पर चारो साइड से इक्वल नहाँ लेकिन अगर ऑपोजेट साइड से इक्वल आजाया और डाइगिनल से इक्वल नहाँ तो वह एक नॉर्मल पैरलोग्राम फॉर्म होगा तो इस चीज़ को स्टार्ट करते हैं लेकिन जब इस टाइप के कुश्चिन्स आप ग्राफ फेपर पर करेंगे तो जैसी आप यह सारे पॉइंट्स प्लॉट करेंगे तो आपको तो वहाँ पर क्लिरली दिख जाएगा कि वह कौनसा स्ट्रक्चर फॉर्म हो रहा है लेकिन अ हुआज है सो जब आप फॉर्स्ट पार्ट करेंगे तो फॉर्स्ट पार्ट में अगर आप एबी-सपट देखेंगे तो आपको डिस्टेंस इस कौन-कौन से कैलगुलेड करें होंगे एक तो आपको एबी कैलकुलेट करना होगा एक बीजिए नेक्स्ट इसके बाद एड and AD we can say AD नहीं यहाँ पर होगा AC and BD हर पार्ट में आपको यह 6 distances एक तरह से calculate करने होंगे so अब आपको पता है कि यह distance है तो distance formula का हमें use करना है तो सिर्फ यहाँ पर calculation उससाद कुछ नहीं है so जब आप first AB लोगे तो आपको यह जो A है यह वाले जो points है इसकी 1 मानने पड़ेंगे that is X1 Y1 same इसी तरह से next में BC में आपको B के points X1 Y1 मानने होंगे and same as it is अब आप X1 Y1 किसे मानेंगे यहाँ तो A को यहाँ B यहाँ C यहाँ D यहाँ पर A यहाँ पर B next अगर बात करें X2 Y2 किसे मानेंगे first case में तो यह होगा X2 Y2 next यह होगा X2 Y2 next यह होगा इसके बाद यह इसके बाद यह कुछ इस तरह से अब जब आप X1 Y1 X2 Y2 मानने इन values को put करेंगे और calculate करेंगे calculation आप इसली कर सकते हैं आपने आप यहाँ पर हम सिर्फ समझ लेते हैं क्या आएगा A B जो आएगा वो आपका आएगा root 8 BC आएगा यह भी root 8 आएगा CD आएगा यह भी root 8 आएगा and DA जो है यह भी root 8 आएगा साथ ही साथ जब आप AC और BD calculate करेंगे तो AC और BD आपका root 16 root 16 आजाएगा यानि कि एक तरह से यह values आजाएगे आपके पास 4 and 4 so अगर आप यहाँ पर देखें तो चारो साइड सी इक्वल है डाइगनल सी इक्वल है चारो साइड सी डाइगनल सी इक्वल होती है तो हमने स्टार्टिंग में देखा तो वो होता है एक square यानि कि first case में जो यह चारो points होंगे यह एक square फॉर्म कर रहे होंगे second case पर आजाते है second case में आप क्या calculate करेंगे second case में भी आप यही सारी चीज़े calculate करेंगे like a, b, b, c, c, d, d, a, c, and b, d तो अगर आप इसकी detailed calculation देखना चाहते हैं तो आप pdf देख सकते हैं उसमें detailed calculation है हम यहाँ पर सिर्फ समझ रहे हैं कि क्या होगा next जब आप यहाँ पर calculate करेंगे तो a, b, b, c, c, d, c, d, c, c, d, c, d, c, d, c, जब आप यहाँ से calculate करेंगे तो a, b, जो है आपका वो इस according आपका आजाएगा route 52 नेक्स्ट BC जो है आपका वो आयगा रूट 13 इसके बाद नेक्स्ट CD जो है यह आपका रूट रूट 2 इसके बाद AD जो है आपका वो रूट आएगा that is रूट 85 एक इंट्रेस्टिंग चीज आप यहां से नोट करेंगे यहां पर कोई भी साइड आपस में इक्वल नहीं है तो यह एक हो जाएगा जेनरल क्वाड लेटरल और जब आप इसे ग्राफ पर प्लॉट करेंगे तो आप एक और इंट्रेस्टिंग चीज यह भी देखेंगे कि एक ट्राइंगल ही फॉर्म होगा नेक्स्ट अगर आए हम तो नेक्स्ट हमारे पास जो वो पॉइंट्स होते हैं वो चारों पॉइंट्स हमारे पास यहां पर गिवन है ए बी सीडी करके थर्ड पार्ट अफ दे कुश्चिन थर्ड पार्ट में जब आप कैलकुलेट करेंगे सबसे पहले ए बी तो ए बी की जो value है आपकी A B हाँ से आपके पास आजाएगा root 10 next BC आप जब calculate करेंगे तो यह आजाएगा root 18 इसके बाद CD जो है वो आपका आएगा हाँ से root 10 next DA जो है आपका वो आजाएगा root 18 तो एक तरह से अगर आप देखें तो AB और CD equal and BC and DA equal है तो opposite sides यहां से equal आ रही है फिर आप यह चेक करोगी कि opposite sides तो equal आ गई चलो यह तो वो rectangle हो सकता है या parallelogram हो सकता है अगर diagonals भी equal आ जाती है तो rectangle हो जाएगा अगर diagonals equal नहीं आती तो वो parallelogram हो जाएगा इसके लिए जब आप AC and BD calculate करेंगे तो AC जो है आपका वो इस according आ जाएगा 2 and BD जो है आपका वो आ जाएगा 2 root 13 यानि कि diagonal equal नहीं है which means यह आपका हो जाएगा एक parallelogram तो यह method होगा इस तरह से आपको distance formula का use करके यह सारी values calculate करने है झाल झाल झाल